स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
ipl राउंड टू और Mumbai Indians versus Kolkata Knight Riders, एक ऐसी टीम जिसने जाने पहचाने अंदाज में अपनी शुरुआत करी, यानी मुंबई इंडियंस हार गई अपना पहला मैच और कोलकाता नाइट राइडर्स ने एक शानदार जीत के साथ अपनी कैंपेन का आगाज किया। जीतने के लिए आप लोगों के पास भी बहुत मौके हैं, क्योंकि अगर आप लोगों ने Dafa News पे लॉगिन किया और वहाँ बहुत सारी प्रिडिक्शंस हैं, बहुत सारे आप इनाम जीत सकते हैं, गेस वर्क भी कर सकते हैं और अपना दिमाग भी लगा सकते हैं। प्रिडिक्शंस करनी है आपको कि जी पावर प्ले में क्या स्कोर होगा। अगर वहाँ से मुंबई इंडियंस खेल रही है तो उनके साथ rohit sharma जो काफ़ी टाइम से ड्यू हैं रन्स के लिए, उनके भी कितने रन हो सकते हैं। दूसरी तरफ कोलकाता नाइट राइडर्स का इस बार भी क्या nitish rana का बल्ला चलेगा। तो बहुत सारे इनाम हैं, पर ये प्रीव्यू है तो मैं आपको बता दूं कि मुंबई इंडियंस के पास दिक्कत क्या आ रही है। मुंबई इंडियंस के पास दिक्कत ये आ रही है, एक तो छठा बॉलिंग ऑप्शन, हालांकि जहीर खान ने कहा है कि कायरन पोलार्ड उनके छठे बॉलिंग ऑप्शन है, hardik pandya नहीं है, क्योंकि hardik pandya की इंजरी को लेके थोड़ी बहुत परेशानी है। इंजरी बोल लीजिए या निगल बोल लीजिए, उनका जो शोल्डर है वो हंड्रेड परसेंट तो नहीं है। आपने देखा होगा वो अंडर आर्म थ्रो कर रहे थे। और ये भी देखना होगा कि राहुल चहर इस टीम कॉम्बिनेशन में इस मैच के लिए बैठते हैं या नहीं बैठते, क्योंकि कोलकाता नाइट राइडर्स के पास अगर उनका आप टॉप ऑर्डर देखें या मिडिल ऑर्डर तक, ऊपर से सात नंबर तक उनके पास तीन लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो क्या आप राहुल चहर के साथ ही जाएंगे या फिर आप जयंत यादव की ऑफ स्पिन को इस्तेमाल कर सकते हैं। वहां पे हरभजन सिंह मुझे लगता है कि दोबारा आपको उस कोलकाता नाइट राइडर्स की ग्यारह में दिखने चाहिए। क्यों? क्योंकि दूसरी तरफ भी काफ़ी सारे लेफ्ट हैंडर्स हैं। quinton decoke की वापसी ऑलमोस्ट तय है क्योंकि उन्होंने अपना क्वारंटीन ख़त्म कर लिया है और प्रैक्टिस भी ज्वाइन कर ली है मुंबई इंडियंस की तरफ से। और क्रिस लिन, मुझे लगता है क्रिस लिन को आपको बाहर बैठाना पड़ेगा मुंबई इंडियंस को, क्योंकि quinton decoke अगर आपके पास ऑप्शन है तो आप quinton decoke के साथ जाएंगे। हालांकि क्रिस लिन टॉप स्कोरर थे मुंबई इंडियंस के लिए उनके पहले मैच में, बट वो शुरुआत में बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग नहीं लगे। केकेआर को ये देखना होगा कि जो पेस अटैक है, हालांकि मुंबई इंडियंस का पेस अटैक जो है जिसमें जसप्रीत बुमराह हैं, ट्रेंट बोल्ट हैं, वो थोड़ा बेहतर लगता है। हालांकि जब उन्होंने हैदराबाद को हराया था उनका पेस अटैक भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं था, क्योंकि भुवनेश्वर कुमार थे वहाँ पे, नटराजन भी थे, तो उस लिहाज से ये एक अच्छा मुकाबला होना चाहिए। क्या ये दोबारा वैसा ही होगा? क्योंकि मुंबई इंडियंस की बैटिंग में भी फायर पार है, या फिर हम देखने को मिलेगा जी कोलकाता नाइट राइडर्स की बैटिंग वर्सेस मुंबई इंडियंस की गेंदबाजी। टीम कॉम्बिनेशंस हैं, तो अब मुझे आपको ये बताना है, और मुझे कैसे बताएंगे आप, Dafa News पे जाइए, Dafa News के थ्रू आप बताइए कि पॉसिबल टीम कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है। हरभजन सिंह एक ओवर करा था उन्होंने पिछले मैच में, क्या इस बार चार ओवर करेंगे? और चार ओवर करेंगे तो यार rohit sharma और हरभजन सिंह दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। मुंबई इंडियंस के लिए बहुत क्रिकेट खेली है और चेन्नई के इस ग्राउंड को हरभजन सिंह बहुत अच्छे से जानते हैं। क्या इस बार दोबारा कुछ बड़ा काम कर देंगे वो? quinton decoke के सामने कैसे बॉलिंग करते हैं, कितने विकेट मिलेंगे, जसप्रीत बुमराह का क्या होगा और ट्रेंट बोल्ट जो पिछले सीज़न आपको याद होगा टॉप विकेट टेकर्स में थे, इस सीज़न क्या करते हैं, इस मैच में क्या करते हैं। पर आप लोग DAFA News पे जाइए, वहाँ पे सारी प्रिडिक्शंस कीजिए, देखिए कि आपका दिमाग और आपकी स्किल कितनी चलती है। और स्पोर्ट्स तक को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन की घंटी भी ज़रूर बजानी है ताकि आपको लाइव अपडेट्स के साथ साथ जो हम चैट्स करते हैं वो तो आपको मिलेंगी ही मिलेंगी, खबरों के लिहाज से भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।